Hello everyone guys, तो कैसे हैं आप सब। आज गाइस हम लोग पढ़ने वाले हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर जो कि आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा जरूरी है गाइस। सो आज का जो गाइस ये चैप्टर है इसका नाम है chapter number four and effect of electric current. Class tenth के लिए है गाइस, ये याद रखना अच्छे से, क्लास टेंथ के लिए है, ठीक है। चैप्टर नंबर फोर है इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। और गाइज ऐसा बेसिक डीप में पढ़ाऊंगा ना कि ऐसा डीप में आपको किसी ने भी नहीं पढ़ाया होगा एकदम। देखो आपने देखा होगा बहुत सारे चैनल्स में आके सिर्फ रीड करते हैं और चले जाते हैं, ऐसा लाइन टू लाइन, ऐसा लाइन खींच खींच के रीड करेंगे और चले जाएंगे। लेकिन रियलिटी में गाइज जो वो बेसिक है, जो वो कॉन्सेप्ट है, वो आपको मैं बताने वाला हूँ। तो इसीलिए आप इस वीडियो को पूरा देखो अगर आपको कॉन्सेप्ट सीखना है तो, वरना रट्टा मारना है तो आपकी मर्जी, फिर आप देखते रहो जहां भी देखना है, मुझे उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो गाइज हमारे यूट्यूब चैनल का नाम है New indian era और आपको इसे सब्सक्राइब कर लेना है और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है, जिससे कि मैं कोई भी नई वीडियो डालूं तो आपको पता चलते रहे, ठीक है। गाइज आप मुझसे फ्री ऑफ कॉस्ट चाहे Science वन हो Science टू की सारी नोट्स ले सकते हो और उन्हीं नोट्स से आप अच्छे से स्टडी अपनी कर सकते हो, ठीक है। तो अगर आपको नोट्स चाहिए तो आप मुझसे यहां से कॉन्टेक्ट कर सकते हो या फिर ईमेल के थ्रू भी आप मुझसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो, ठीक है। गाइज हमने सारे वीडियोस ऑलरेडी डाल रखे हैं, बट फिर भी ये एक न्यू सीरीज है, मतलब नया वीडियो बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ each and every line to line topic सब कवर करने वाला हूं। वैसे हमने तीन चैप्टर पूरे कवर कर दिए, आज हमारा चौथा चैप्टर चालू है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं आपको गाइस बेसिक कॉन्सेप्ट बताने वाला हूं, ठीक है। मतलब exactly what is the basics, each and everything. अब इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट पढ़ना है तो भाई करंट क्या होता है पहले वो तो पता होना चाहिए, फिर करंट का इफेक्ट क्या होता है वो बाद में हम सीखेंगे, इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिक करंट। पहले भाई करंट क्या है वो हम लोग जानते हैं, ठीक है। चलो तो गाइज आपने नाइन्थ में पढ़ा होगा जो करंट होता है। देखो आपको इसके न्यूमेरिकल भी बहुत मजेदार होंगे, बहुत मजा आएगा इस चैप्टर को पढ़ने में। तो गाइज जो करंट होता है एग्जैक्टली करंट वो क्या होता है पहले हम सीखेंगे, फिर रेजिस्टेंस क्या होता है, है ना, फिर वो पोटेंशियल क्या होता है हम वो सीखेंगे। फिर ऐसा करते करते हम फिर आगे का अपना टॉपिक बढ़ाएंगे और एक हम थियरी भी आज प्रूफ करने वाले हैं, वो H square H H equal to I square R T वाली, जो कि आपको बहुत हार्ड लगती होगी, एकदम चिंदी बना दूंगा, ठीक है। बस पूरी वीडियो को आपको देखना है, ठीक है गाइस। चलो सो यहाँ पे देख लेते हैं सबसे पहले कि एग्जैक्टली भाई करंट क्या है, ठीक है। करंट एग्जैक्टली करंट, अगर किसी ने आपसे पूछ लिया कि व्हाट इज करंट तो आप क्या बताओगे, तो आपको सिर्फ इतनी सी बात बतानी है कि द रेट ऑफ, क्या बताना है आपको, the rate of change of, यहाँ पे चेंज मत लिखो एग्जैक्टली, अगर लिखना ही है तो the rate of flow, the rate of flow of charges, the rate of flow of charges is nothing but Is nothing but current, ठीक है। इतनी सी बात बस याद रखनी है। आप कोई कोई टीचर के मुंह से ऐसा भी सुने रहोगे कि the rate of flow of charges per unit time, वो भी करेक्ट है, ठीक है। तो ये बातें आपको सब जान के रखनी है। चलो अब गाइस जिंदगी में ना कभी भी रेट वर्ड आ गया ना तो आपको क्या समझना है जानते हो, आपने सुना भी होगा जैसे कि वेलोसिटी की डेफिनेशन क्या होती है, तो the rate of flow of displacement, the rate of change of displacement, ऐसा सुने रहोगे ना। तो वैसे ही रेट आ गया तो मतलब टाइम होता है, ठीक है। करंट को ना गाइस हम लोग आई से डिनोट करते हैं, current represented by, represented by I. कौन से सिंबल से हम रिप्रेजेंट करते हैं? आई से, ठीक है। चलो करंट का फॉर्मूला, तो करंट का फॉर्मूला होता है I is equal to, charges को हम किससे दिखाते हैं? चार्जेस को हम क्यू से दिखाते हैं, तो क्या आ जाएगा? क्यू अपॉन टी आ जाएगा। So what is current? I is equal to Q upon T. This is the formula for current, okay. तो आपको ये बात ध्यान रखना है। मतलब कि ये, ये डेफिनेशन कहता क्या है, the rate of flow of charges, ये कहता क्या है? तो जानते हो गाइस ये क्या कहता है? देखो ये कहता है कि अगर कभी भी लाइफ में, अगर कभी भी किसी भी कंडक्टर या वायर में से, अब कंडक्टर क्या होते हैं मैं आपको बताऊंगा, कभी भी किसी भी वायर में से अगर चार्जेस फ्लो होते हैं ना, अगर चार्जेस फ्लो होते हैं ना, तो उसमें से करंट प्रोड्यूस होता है। बस सिंपल सी बात है। अब देखो, अब आप बोलो कि चार्जेस क्या होता है, तो चार्जेस गाइस दो टाइप के होते हैं, एक पॉजिटिव चार्ज होता है और एक निगेटिव चार्ज होता है, ठीक है। और कंडक्टर क्या होते हैं, तो गाइस आपको एक बात बता दूं, कंडक्टर उसे कहते हैं जिसमें से इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट होती है, यानी करंट फ्लो करता है, यानी जिसके पास चार्जेस होते हैं, जिसके पास क्या होते हैं, चार्जेस होते हैं। ये बातें आपको जान के रखनी है। मतलब कि अब देखो, अगर मान लो मैं एक कंडक्टर हूं, ये मैं एक कंडक्टर हूं, अब अगर मेरे पास निगेटिव चार्ज रहेगा, मेरे पास अगर चार्जेस रहेंगे, ठीक है, ऐसे बहुत सारे चार्जेस रहेंगे, तभी ना मेरे अंदर से चार्ज फ्लो होगा। अगर मेरे पास चार्ज ही नहीं रहेगा तो फिर फ्लो क्या होगा? अगर चार्ज है तो फ्लो होगा, और अगर चार्ज फ्लो होगा तो क्या प्रोड्यूस होता है? करंट प्रोड्यूस होता है, ठीक है। तो चार्जेस किसके पास होते हैं? सिर्फ चार्जेस कंडक्टर के पास होते हैं, इसीलिए कंडक्टर से ही इलेक्ट्रिसिटी पास होती है, because they have ability to flow the electrons. अब बोलोगे इलेक्ट्रॉन क्या है सर, अभी तो आपने चार्ज बताया। तो एकदम सिंपल सी बात है, ये जो चार्जेस होते हैं ना, यही मेटल के अंदर इलेक्ट्रॉन रहते हैं। एग्जैक्टली इलेक्ट्रॉन भी एक निगेटिव चार्ज ही कहलाता है, समझ गया। तो इलेक्ट्रॉन जो होता है उसको माय डियर निगेटिव चार्ज होता है। ये बातें आपको जान के रखनी है।
समझ गया अच्छे से? तो ये था हमारा बेसिक कॉन्सेप्ट। मतलब कि अगर मैं आपको दो चीजों में डिफ्रेंशिएट करूं, कंडक्टर में और इंसुलेटर में, कंडक्टर में और इंसुलेटर में, तो देख लो एकदम सिंपल सी बात है कि जो कंडक्टर है इसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास होती है, यानी कि करंट जो होता है, करंट इनमें से पास होता है और इनमें से करंट पास नहीं होता है, करंट इनमें से पास नहीं होता है। सो सिंपल। क्यों इनमें से करंट पास होता है? बिकॉज इनके पास जो चार्जेस होते हैं ना, चार्जेस यानी इलेक्ट्रॉन्स, निगेटिव इलेक्ट्रॉन्स इनके पास होते हैं, और इनके पास क्या होता है, निगेटिव इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते, ठीक है, जो कि मूव कर सकें, जो चार्जेस फ्लो कर सकें वो इनके पास नहीं होते हैं। समझ गया? ये बातें आपको जान के रखनी है। तो कंडक्टर के पास वो चार्जेस होते हैं जो फ्लो कर सकें। चार्जेस मतलब इलेक्ट्रॉन जो निगेटिव चार्ज रहता है जिसके पास। अब चार्ज तो किसी भी आ, मतलब पॉजिटिव या निगेटिव कैसा भी हो सकता है, पॉजिटिव भी हो सकता है, निगेटिव भी हो सकता है। तो निगेटिव वाला चार्ज जो मेटल के अंदर होता है उसे हम इलेक्ट्रॉन कहते हैं। इलेक्ट्रॉन इज द चार्जेस, ठीक है, निगेटिव चार्ज कंटेन्स, ठीक है, ये बात आपको जान के रखनी है। तो ये है हमारा पूरा बेसिक्स। गाइज आपके मन में एक क्वेश्चन आएगा कि ये इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं, यानी कि चार्जेस हैं, ये भी चार्जेस ही कहलाते हैं, इलेक्ट्रॉन चार्जेस ही है। कौन सा चार्ज? निगेटिव चार्ज है। तो ये इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। तो एकदम सिंपल सा कॉन्सेप्ट है कि भाई जब इलेक्ट्रॉन मूव करता है तो इलेक्ट्रिसिटी पास होती है, तो ये कौन से इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं? तो अब देखो मैं आपको एक कॉन्सेप्ट बताता हूं, समझ लो गाइज आपके पास, समझ लो आपके पास कोई एक एलिमेंट है, कोई एक एलिमेंट है, जैसे कि मैं मान लेता हूं सपोज दैट कोई भी एक सोडियम मान लेता हूं, ठीक है। अब सोडियम ऐसी मैंने एग्जांपल के लिए ले रहा हूं, इसका एटॉमिक नंबर 11 होता है, हमने चैप्टर नंबर सेकंड में पढ़ा है, तो इसके अंदर 11 इलेक्ट्रॉन भी रहेंगे। अब अगर मैं इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बनाऊं तो 2 8 1 बनेगा, ठीक है। अब मैं इसका अगर एटॉमिक स्ट्रक्चर बना दूं तो कुछ इस तरीके से इसका एटॉमिक स्ट्रक्चर क्रिएट होगा, समझ गया। पहले में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे में आठ इलेक्ट्रॉन, आप देख सकते हैं ना, दूसरे में आठ इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, आप देख लो अच्छे से चाहे तो, दूसरे में आठ इलेक्ट्रॉन है और लास्ट वाले में कितना है, एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो अब ये क्या करेगा, ये इस एक इलेक्ट्रॉन को क्या कर देगा, बाहर भगा देगा। तो जब ये, क्योंकि स्टेबल बनना है तो फिर ये टू एट बन जाएगा और ये सोडियम अपना स्टेबल बन जाता है, समझ गया। तो गाइस जैसे ही ये एक इलेक्ट्रॉन को बाहर भगाएगा ना, तो ये इलेक्ट्रॉन बाहर निकल जाएगा और ये बन जाएगा फ्री इलेक्ट्रॉन। कौन सा इलेक्ट्रॉन बन जाएगा, ये फ्री इलेक्ट्रॉन बन जाएगा। अब गाइस जब इस इलेक्ट्रॉन को धक्के मारकर सोडियम ने लात मार के बाहर निकाल दिया, तो ये जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो इलेक्ट्रॉन ये फ्री बन गया। ऐसे कोई भी मान लो, अगर मान लो ये आपके पास बहुत बड़ा एक बंडल था सोडियम का, तो इसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे एटम रहते हैं ना, इसके अंदर बहुत सारे छोटे छोटे एटम रहते हैं, है ना। अब हजारों करोड़ों एटम्स होते हैं, तो दुनिया का कोई भी मेटल हजारों करोड़ों एटम से बनता है।
और मेटल से ही इलेक्ट्रिसिटी पास होती है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना अच्छे से। चलो, तो अब बहुत सारे इलेक्ट्रॉन, सभी के सभी एक एक इलेक्ट्रॉन छोड़ेंगे बाहर, सभी के सभी एक एक इलेक्ट्रॉन छोड़ेंगे बाहर, है ना, सारे एटम छोड़ेंगे। तो ऐसा करके गाइस एक सिस्टम के अंदर बहुत सारे इलेक्ट्रॉन अंदर आ जाएंगे, समझ गया, मतलब बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन आ जाएंगे। और गाइस जिस दिन यही फ्री इलेक्ट्रॉन मूव करेंगे ना, ऐसा फ्लो करेंगे, तो rate of flow of charges is nothing but current. जैसे ही ये इलेक्ट्रॉन फ्लो करेंगे तो हमारा करंट प्रोड्यूस होता है, समझ गया अच्छे से। तो जैसे ही ये निगेटिव वाले फ्री इलेक्ट्रॉन जिनको एटम ने भगा दिया था, तो यही फ्री इलेक्ट्रॉन जब मूव करता है तो हमारा करंट प्रोड्यूस होता है। ये बातें आपको जान के रखनी है। तो एक बात याद हो गई अच्छे से कि फ्री इलेक्ट्रॉन जब मूव करता है, फ्लो करता है, तभी हमारा करंट का प्रोडक्शन होता है। ये बातें आपको जान के रखनी है, समझ गया। तो डेफिनेशन तो बराबर है कि the rate of flow of charges is nothing but current, but कौन से चार्जेस, कौन चार्ज, तो बता देना कि निगेटिव इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं, निगेटिव इलेक्ट्रॉन जब फ्लो करेगा, समझ गया, कौन सा निगेटिव फ्री इलेक्ट्रॉन, तो निगेटिव में कौन सा फ्री वाला इलेक्ट्रॉन, कौन से इलेक्ट्रॉन, फ्री वाले इलेक्ट्रॉन्स जब मूव करेंगे तब जाके हमारा करंट प्रोड्यूस होता है। तो ये बातें गाइज आपको समझ के रखनी थी। तो ये था पूरा हमारा करंट। गाइज हमने एक चीज और सीखी है, हमने नाइन्थ क्लास में एक चीज सीखा था जिसे हम लोग ओहम्स लॉ कहते हैं, ओहम्स लॉ, ठीक है, ओहम्स लॉ क्या था वो, V is equal to I R, this is the formula. इस फॉर्मूला को थोड़ा याद रखना अच्छे से, जहां पे V होता है हमारा पोटेंशियल डिफरेंस, क्या होता है, पोटेंशियल डिफरेंस। ये I क्या है हमारा, वही जो current, current rate of flow of negative charges, negative free electrons, वही। और R होता है रेजिस्टेंस। अब रेजिस्टेंस क्या होता है जानते हो? जब गाइस ना मान लो आपके अंदर ये एक मेटल था, अब मेटल के अंदर बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट थे, तो जब ये फ्री इलेक्ट्रॉन मूव करते हैं ना, ऐसा फ्लो करेंगे ना, तो हमको इलेक्ट्रिसिटी मिलती है। हमने अभी अभी देखा करंट क्या होता है, rate of flow of charges. कौन से चार्ज, निगेटिव फ्री इलेक्ट्रॉन्स। ये चार्जेस जब फ्लो होते हैं तो हमें करंट मिलता है। तो गाइस जब ये करंट फ्लो होगा तो क्या होता है ना कि इस मेटल के अंदर बहुत सारे छोटे छोटे ऐसे एटम्स होते हैं, छोटे छोटे एटम्स। ये एटम्स क्या करते हैं, इस इलेक्ट्रॉन को आगे भागने से रोकते हैं, आगे इलेक्ट्रॉन को भागने से रोकते हैं। तो गाइस सिंपल बात है, अब जब इलेक्ट्रॉन फ्री होके मूव करता है तभी तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है ना, तभी तो करंट प्रोड्यूस होता है। जब ये मूव ही नहीं कर पाएगा, कोई इसे रोकेगा तो वो कैसे फिर इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होगी। तो ये जो भी चीजें रोकती हैं वो अपोज करना, ठीक है, opposing the opposing the फ्लो ऑफ द इलेक्ट्रॉन्स जो अपोज करता है उसी को रेजिस्टेंस कहते हैं। मतलब कि जैसे कि कोई जा रहा है उसको तुम रोक रहे हो, तुम क्या क्रिएट कर रहे हो उसके सामने, एक रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहे हो, समझ गया। तो अब इलेक्ट्रॉन के सामने ये एटम्स और आयंस और मॉलिक्यूल्स जो भी रहते हैं ना, ये इलेक्ट्रॉन को फ्लो होने से रोकते हैं। तो क्या कर रहे हैं, वो रेजिस्टेंस क्रिएट कर रहे हैं जिससे कि इलेक्ट्रॉन फ्लो ना हो पाए। तो उसी चीज को गाइस हम रेजिस्टेंस कहते हैं, जिसे हम आर से दिखाते हैं। और ये था हमारा ओहम्स लॉ, इसका इस्तेमाल आज हम करने वाले हैं, इसलिए मैंने आपको बता दिया। अभी के अभी इस फॉर्मूले को याद कर लो तुरंत, ठीक है। तो ये बातें आपको समझनी है, ठीक है गाइस। चलो अब एक चीज और आपको बता देता हूं, सभी को याद करते जाना और इस वीडियो को बहुत बार रिवाइज करके देखोगे ना, बहुत फायदे में रहोगे। जितने बार पढ़ोगे उतना दुनिया में फायदा होगा तुम्हारा, जितने बार पढ़ोगे उतने बार, ठीक है। चलो अब तुमको यहाँ पे एक चीज बताता हूँ। तो गाइस एक ही क्वेश्चन आया फिर कि अब हम सब देखो समराइज कर देता हूं। एक ही बात हमने जाना कि करंट क्या होता है। करंट होता है rate of flow of charges, rate of flow of charges, जिसमें कि जब फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, फ्री इलेक्ट्रॉन्स जब फ्लो करते हैं तो करंट प्रोड्यूस होता है, समझ गया। दूसरी बात हमने एक चीज सीखी कि कंडक्टर के अंदर क्यों इलेक्ट्रॉन फ्लो होता है, कंडक्टर के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, मतलब कंडक्टर से इलेक्ट्रिसिटी क्यों पास होती है, क्योंकि उनके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। और इंसुलेटर जिससे इलेक्ट्रिसिटी पास नहीं होती है तो उसके पास फ्री इलेक्ट्रॉन्स नहीं होते हैं, समझ गया। ये बातें तुमको याद रखनी है, ठीक है। हमारा ओहम्स लॉ क्या होता है, V is equal to I R, ये हमारा ओहम्स लॉ होता है। तो ये चीजें गाइस हमने पढ़ ली। अब आपको एक चीज बताता हूं, पोटेंशियल डिफरेंस अगर मान लो कोई आपके पास सर्किट है, आपने नाइन्थ में सीखा था सर्किट कैसे होती है, ठीक है, चैप्टर नंबर फोर में वहां पर भी, ठीक है। तो पोटेंशियल डिफरेंस में डिवाइसेस, एक डिवाइस होता है जिसके थ्रू हम लोग पोटेंशियल डिफरेंस को मेजर करते हैं, और उस डिवाइस का नाम है वोल्ट मीटर, ठीक है। ऐसे ही गाइस एक करंट होता है, एक ऐसा डिवाइस जिसके हम लोग करंट कितना पास हो रहा है, कितना करंट प्रोड्यूस हो रहा है, वो पता करने के लिए हमारे पास एक डिवाइस होता है जिसका नाम है अमीटर। ये सब याद रखना। और रेजिस्टेंस को हम लोग मेजर नहीं करते हैं, उसके लिए हमारे पास अलग अलग डिवाइसेस होते हैं रेजिस्टेंस के छोटे छोटे। हम कितना रेजिस्टेंस देना चाहते हैं उसकी पावर हमारे पास खुद होती है, तो इसका टेंशन मत लो, बस इनका याद रखो, अमीटर और ये वोल्ट मीटर, ठीक है। इतनी सी बातें आपको याद रखनी है। चलिए गाइस आपको एक सर्किट में दिखा देता हूं मैं सारी चीजों को, ठीक है। देखो यहाँ पे ये जो V है, जो आपको यहाँ पे V दिख रहा होगा, ये जो V है ये वोल्ट मीटर है, और जो ये A है ये अमीटर है। इसकी A की मदद से हम करंट को मेजर कर पाएंगे और V की मदद से हम लोग कितना पोटेंशियल क्रिएट हो रहा है इस सर्किट में वो हम मेजर कर पाएंगे। गाइस पोटेंशियल जानते हो क्या होता है? पोटेंशियल एक क्षमता, एक ताकत, एक कैपेसिटी होती है।
कितनी कैपेसिटी है करंट की सर्किट में, वही है मेरा पोटेंशियल। और जिसको हम, जिसको हम कैसे निकाल सकते हैं, तो I is equal to R से। मतलब जानते हो उसका क्या होता है, कितना करंट चल रहा है सर्किट में और कितना रेजिस्टेंस प्रोड्यूस हो रहा है, उसी को मल्टीप्लाई कर दो तो टोटल पोटेंशियल, टोटल ताकत मिल जाती है सर्किट की, कितनी क्षमता है सर्किट में, ये हमें पता चल जाता है। समझ गया? तो कितना करंट प्रोड्यूस हो रहा है और कितना रेजिस्टेंस प्रोड्यूस हो रहा है सर्किट में, वही हमारा पोटेंशियल है जिसको हम लोग V से मेजर करते हैं। ठीक है, चलो तो एक क्वेश्चन अराइज होता है कि फिर पोटेंशियल डिफरेंस क्या है। इतना अच्छे से गाइस आपको पढ़ा रहा हूं, प्लीज सब्सक्राइब कर देना चैनल को, ठीक है। चलो पोटेंशियल डिफरेंस गाइस फिर क्या है, तो पोटेंशियल डिफरेंस मान लो जैसे कि आपके सामने एक वायर है, ठीक है, इस वायर में ये एक आपके सामने एक ए पॉइंट है और आपके सामने ये दूसरा बी पॉइंट है, ठीक है। अब इन पॉइंट ए और इस पॉइंट बी के बीच में, इन दोनों पॉइंट के बीच में कितना पोटेंशियल का डिफरेंस है। मान लो यहाँ पे 100 पोटेंशियल है और यहाँ पे 80 है पोटेंशियल, तो दोनों के बीच का डिफरेंस कितना आएगा, 20। So this is the potential difference between these points. तो किसी भी वायर में ना गाइस, हम दो पॉइंट के बीच का जो पोटेंशियल का डिफरेंस मेजर करते हैं ना, वही हमारा होता है पोटेंशियल डिफरेंस। समझ गया? अब जैसे कि मान लो कोई एक वायर थी कॉपर की, तांबे की वायर थी, अब ए पॉइंट था जहां पे पोटेंशियल 100 था और मान लो कि बी पॉइंट में सपोज that कि 80 था पोटेंशियल, तो दोनों के बीच का डिफरेंस 20 आया, मतलब this is the potential difference of the point A and point B. ठीक है, ये बातें आपको जान के रखनी है। तो बस इतना चिंतू सी बात है, ये सर्किट को ज्यादा याद करने की कोई जरूरत नहीं है, बस इतना सा बात आप याद रखो। चलो गाइस अब हम आगे की कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते हैं। आप जान चुके हो एग्जैक्टली भाई करंट क्या होता है, सारी चीजें क्या होती हैं, आप ये सब कुछ समझ चुके हो। अब हम लोग जाने वाले हैं एनर्जी प्रोडक्शन की तरफ, मतलब कि energy transfer in electrical circuit. अब ये सर्किट है आपके सामने, आपको पता भी होगा कि ये चीजें बैटरी होती हैं, ये करंट होता है, ये हमारी की होती है, ये हमारा पोटेंशियल है, ये हमारा रेजिस्टेंस है, ये हमारा अमीटर नाम का डिवाइस है जिससे हम करंट पता कर सकते हैं कितना करंट फ्लो हो रहा है, इससे कितना पोटेंशियल फ्लो हो रहा है हम पता कर सकते हैं, ये बैटरी है, ठीक है, सब पता कर सकते हैं हम लोग, ठीक है, एकदम डिटेल में गाइस आपको सब बता रहा हूं। तो गाइस ना अभी हम लोग ये जानते हैं कि किसी भी वायर में से कितनी एनर्जी ट्रांसफर हो रही है। अब करंट प्रोड्यूस होता है तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी, करंट वो भी एनर्जी है ना, इलेक्ट्रिसिटी भी एक एनर्जी होती है गाइस, तो इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी तो एक एनर्जी है। तो कितनी एनर्जी किसी सर्किट से पास होती है हम लोग ये पता करते हैं, ठीक है। तो गाइस जिसके पास जितनी एनर्जी उसके पास उतनी ताकत, समझ गए ना, पावर, पावर उसके पास उतनी रहेगी। और किसकी हमको चेक करना है, हमको इलेक्ट्रिकल सर्किट की चेक करना है, यानी हम इलेक्ट्रिक पावर की बात करेंगे, समझ गया। तो चलो अब हम गाइस जानते हैं कि हियर हम लोग को फॉर्मूला भी पता है कि हियर क्या हम लोग को पता है, इसके लिए हम, हम लोग एक अभी हम थियरी करने जा रहे हैं, बहुत अच्छे से आपको समझाऊंगा each and every point, please अच्छे से ध्यान देना, ठीक है। चलो गाइस यहाँ पे ध्यान देते हैं, अभी अभी जो भी हमने सीखा उसी का इस्तेमाल करना है और कुछ नहीं करना है, ठीक है। तो now here P मान लो कि P आपकी एक इलेक्ट्रिक पावर है, क्या है P? इलेक्ट्रिक पावर है P, ठीक है, मान लो ऐसे ही। तो फिर electric power P is equal to होता क्या है? तो गाइज ये पावर वही चीज होती है कि कितनी आपके बॉडी में एनर्जी है और आप उसको कितने टाइम में यूज कर लेते हो। मतलब कि देखो, अगर मान लो मेरे पास बहुत ज्यादा एनर्जी है तो मैं उसको कितनी एनर्जी इस्तेमाल कर लेता हूं, वही मेरी ताकत है, वही मेरी पावर है। अगर मान लो आपके पास बहुत सौ, सौ, अ, मतलब सौ घूसे मारने की एनर्जी है आपके पास, तो क्या आप सौ घूसे मार पाते हो? वही आपकी ताकत है। समझ गया? जितना आप एनर्जी का इस्तेमाल कर सकते हो in a given amount of time, जितनी एनर्जी का आप इस्तेमाल कर सकते हो in a given amount of time, वही आपकी पावर कहलाती है। समझ गया? कितनी आपके पास ऊर्जा है, एनर्जी है, एनर्जी उसको आप कितना time, given amount of time में इस्तेमाल कर सकते हो। मगर अगर मान लो आपके पास पचास की एनर्जी है, फिफ्टी किलो कैलोरी की एनर्जी आपके पास है, और अगर आप मान लो उसको दस मिनट में इस्तेमाल कर लेते हो तो ठीक है, आपकी पावर कुछ रहेगी। लेकिन अगर मान लो आप वही पचास किलो कैलोरी की एनर्जी को पांच मिनट में यूज कर लो तो आपके पास और ज्यादा ताकत रहेगी। जितना कम टाइम में ज्यादा एनर्जी इस्तेमाल कर पाते हो उसकी पावर और ज्यादा होती है। समझ गया? चलो तो गाइस जो एनर्जी का फॉर्मूला होता है, हमने सीखा था पहले भी कि एनर्जी जो होती है हमारी एनर्जी, ठीक है, वो होती है हमेशा V into Q, और टाइम तो हमारा T रहता है, ये हमको भी मालूम है, ठीक है, ये हमको भी पता है कि टाइम हमारा T रहता है। अब आप बोलो कि गाइस कि एनर्जी ये कैसे आया, मतलब V into Q कैसे आया, तो हम लोग को पता है कि यहां से हम ऐसा लिख देते हैं कि एनर्जी का फॉर्मूला, एनर्जी का जो फॉर्मूला होता है वो पोटेंशियल इनटू Q होता है। ये बात आपको जान के रखनी है, ठीक है। V into Q ये एनर्जी कहलाती है, ठीक है। चलो, क्या गाइस मैं इसको इस तरीके से लिख सकता हूं, Q upon T, T को मैंने Q के साथ दे दिया, ऐसा लिख सकता हूं क्या? यस, why not, मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं, मैथमेटिक्स है ना यार। अब देखो यहाँ पे ये Q था और ये T था, इसको मैंने साथ में लिख दिया और V को अलग लिख दिया। अब गाइस हम लोग को मालूम है, क्या हम लोग को पता है, we know that, we know that कि I is equal to Q upon T होता है, ये हम लोग को मालूम है ना। तो क्या गाइस मैं यहां पे पुट कर सकता हूं, जैसे मैं यहां पे इस इक्वेशन में पुट करूंगा तो P is equal to क्या आ जाएगा, इंटू I बन जाएगा। मतलब मैं अगर Q upon T के जगह में I लिख सकता हूं ना, देखो मैंने यहाँ पे क्या कर दिया, तो यहाँ मैं Q upon T के जगह में I लिख दूंगा। देखो मैंने यहाँ पे I लिख दिया तो मुझे क्या मिल गया, मुझे finally P is equal to V into I मिल गया। This is the electrical power की डेफिनेशन और फॉर्मूला, ठीक है, ये हमारा फॉर्मूला है। समझ गया गाइस? तो इस तरीके से आपको सारी चीजें समझ के रखनी है। इतनी चिंदी सी बात थी। तो पावर क्या होती है, कितनी एनर्जी का आप इस्तेमाल करते हो। एनर्जी क्या होता है कि पोटेंशियल इनटू चार्जेस, ठीक है, वो आपकी एनर्जी है। अब अपॉन टाइम भी था तो हमने Q अपॉन टाइम को एक साथ लिख दिया, और we know that कि Q अपॉन टाइम यानी कि rate of flow of charges per unit time कितना होता है, करंट होता है। अभी अभी हमने सीखा था पहले ही, करंट होता है, तो यहाँ पे हमने करंट पुट कर दिया तो हमको एक ये हमको एक वैल्यू मिल गई।
समझ गया? इसको मैं इक्वेशन नंबर वन दे देता हूं, ठीक है। चलो इसको मैंने इक्वेशन नंबर वन दे दिया, ओके। चलो अभी हम आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा हमको हीट के लिए हमको फाइंड करना है। तो guys we know that, we know that, ठीक है, अगर हम ज्यादा पावर का इस्तेमाल करते हैं तो हमें एक चीज मिलती है heat. Heat is equal to H is equal to, heat को हम एच से दिखाते हैं, पावर इंटू टाइम होता है। हीट की जो फॉर्मूला होती है ये पावर इंटू टाइम होती है, प्लीज इसे आप याद कर लो, ठीक है। तो अभी अभी गाइस हमने सॉल्व किया कि H is equal to, अभी अभी हमने सॉल्व किया कि H is equal to power क्या है, पावर V इंटू आई है ना, V इंटू आई है ना पावर, तो क्या मैं P के जगह में V इंटू आई लिख सकता हूं? इस P के जगह में V इंटू आई लिख सकता हूं, ऐसा लिख सकता हूं। यहां पे लिख दो फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, कहां से लिया मैंने ये, फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन, यहां से, यहां से आपकी किताबों में आप समझ नहीं पाओगे लेकिन मैं करा रहा हूं तो ध्यान दो। V is equal V into I हमने लिख दिया P के जगह में फ्रॉम इक्वेशन नंबर वन से, ठीक है। देखो यहाँ पे आ गया। नाउ गाइस ऑल्सो एक चीज हमें और पता है कि वी नो दैट, हमने अभी अभी ओहम्स लॉ देखा था ना कि V is equal to I R होता है, ये हमने पढ़ा था। तो अगर मान लो गाइस हम V is equal to I R को पुट कर देते हैं इस वाले इक्वेशन में, तो अगर हम पुट करते तो हमें क्या मिलेगा, we get, we get क्या मिलेगा, H is equal to V के जगह में मैं अगर I R put कर दूं, V के जगह में मैंने ब्रैकेट लगा के I R put कर दिया, ठीक है। तो यहाँ पे देखो अभी ये I और ये इंटू टी बचेगा। मतलब देखो समझो क्या बोल रहा हूं, इस V के जगह में मैंने I into R रख दिया, देखो ना इस V के जगह में मैंने I into R रख दिया, बाकी ये I वैसे ही है, ये T भी वैसा ही है। समझ गया कि नहीं समझ गया? तो मैंने ओहम्स लॉ का इस्तेमाल किया, V के जगह में मैंने क्या पुट कर दिया, I into R put कर दिया। चलो अभी मैं आगे सॉल्व करता हूं इसी चीज को। जब मैं आगे सॉल्व करूंगा तो मुझे क्या मिलेगा। अब गाइस आपको पता होगा, आपने मैथ्स में सीखा होगा, अगर मान लो x इंटू एक्स है तो क्या मिलता है, x का स्क्वायर बन जाता है। तो वैसे अगर मान लो i इंटू आई रहेगा तो क्या बन जाएगा, i का स्क्वायर बन जाएगा। तो यहां पर देखो जरा, ये i और ये i एक दूसरे के मल्टीप्लाई में होते हैं, ब्रैकेट से अगर कोई भी चीज रहती है ना तो वो मल्टीप्लाई में रहती है। तो यहाँ पे क्या आएगा, h is equal to I R का I का स्क्वायर बन जाएगा और यहाँ पे r और ये t आ जाएगा। समझ गया? तो we get h is equal to I square R T, this is the proof for the heat. समझ गया? तो ये हीट है गाइस, समझ गया? ये आपको अच्छे समझ में आ गई होगी मेरी बातें कि h is equal to I square R T, ये आपको अच्छे समझ में आया होगा, ठीक है। ये फॉर्मूला ऐसे प्रूफ करना था, प्लीज एक बार आप रिवाइज करना। जस्ट यहाँ पे हमने मल्टीप्लाई किया है, इन दोनों चीजों को हमने मल्टीप्लाई किया है। अब जब I इंटू आई करोगे तो वह I का स्क्वायर ही मिलता है ना, ये हम लोग को मालूम है। तो यहाँ पे I का स्क्वायर आर टी। तो what is the formula of heat, I square R T, where I क्या होता है, I हमारा करंट होता है। क्या होता है, I current. R क्या होता है हमारा, रेजिस्टेंस होता है, समझ गया, रेजिस्टेंस। T क्या होता है, टाइम होता है, समझ गया। और H क्या है हमारा, हीट है।
समझ गए? ये बातें आपको जान के रखनी है। तो सारी चीजें गाइस मैंने आपको बता दी हैं, कुछ बाकी अब नहीं रह गया है। अब बस आपको यूनिट बता देता हूं सारी चीजों को, जो कि यूनिट एग्जाम में बहुत बार गाइस पूछते हैं। तो इसके यूनिट्स के बारे में गाइस हम सीख लेते हैं। तो गाइस अभी अभी हमने एक चीज देखी थी ना कि power is equal to V into I मिला था। देखो आपको दिखाता हूं, देखो power is equal to V into I, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ठीक है। तो power is equal to V into I होता है, ये हमको मालूम है, ठीक है। और गाइस हमने नौवीं में पढ़ा था कि जो V होता है ना पोटेंशियल, उसकी यूनिट वोल्ट होती है। क्या होती है उसकी यूनिट? वोल्ट। और करंट की यूनिट क्या होती है? एम्पियर होती है। करंट की यूनिट क्या होती है? एम्पियर होती है, ठीक है। तो ये पावर की हमको ये यूनिट मिल गई, मतलब वोल्ट इंटू एम्पियर। और गाइस हम लोग को एक चीज और पता है कि ये जो वोल्ट होता है ना, वोल्ट, वोल्ट वन वोल्ट क्या होता है? One volt one joule upon one coulomb होता है। और क्रॉस और वन एम्पियर क्या कहलाता है? One coulomb upon one second. अब तो आपको ये याद करना ही पड़ेगा। अब ये मत बोलना कि सर मुझे याद नहीं होता है, तो प्लीज याद करो यार, फॉर्मूला याद नहीं करोगे तो फिर आपको बहुत प्रॉब्लम हो जाएगी। नाउ गाइस अब हमको आगे और अच्छे से पता है, बहुत ही बेस्ट तरीके से। अब देखो अगर मैं इस वन कुलम इस वन कुलम को काट सकता हूं ना, यस काट सकता हूं, तो मुझे क्या मिलेगा? One joule upon one second मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? पावर की value one second. And one joule upon one second क्या होता है? वॉट कहलाता है। क्या कहलाता है? वॉट। तो फाइनली पावर की यूनिट हमें क्या मिल गई? Unit of power is, unit of power is क्या होता है? Unit of power is watt. क्या होता है? वॉट, जिसे हम डब्ल्यू से दिखाते हैं। समझ गया? देखो फिर से एक बार रिवाइज कर देता हूं। We know that the formula of power is equal to V into I होता है। तो V एक potential difference, I is the current. तो पोटेंशियल डिफरेंस की यूनिट हमने नौवीं में पढ़ा था कि वोल्ट होती है, है ना। V की यूनिट वोल्ट होती है, I की करंट की यूनिट एम्पियर होती है। हम लोग को पता है कि वन एम्पियर कितना होता है, one ampere one coulomb upon one second होता है। और वन वोल्ट कितना होता है, one joule upon one coulomb होता है। अगर हम यहाँ से वन कुलम्ब को और वन कुलम्ब को काट दें तो one joule upon one second हमें यहाँ पे मिल जाएगा, one joule upon one second. और one joule upon one second क्या होता है? ये फॉर्मूला नाइन्थ में पढ़ा था, वॉट कहलाता है। समझ गया? तो ये यूनिट ऑफ पावर क्या मिली? शॉर्ट में वॉट मिल गई। समझ गया गाइस? तो ये था हमारा वॉट का फॉर्मूला। इस तरीके से गाइस हम सारे कॉन्सेप्ट को अच्छे से सीख सकते हैं, बहुत ही मजा आता है ऐसा पढ़ने में, ठीक है। चलो अब गाइस मैं आपको बहुत ही चिंदीएस्ट कॉन्सेप्ट सिखाने जा रहा हूं। तो ये एग्जाम में तीन मार्क्स को पूछता है, जो अभी मैंने आपको बताया। चलो अभी आगे बढ़ते हैं, एक चीज और हम सीखते हैं, heating effect of electric current. ये क्या है आखिर, ठीक है। तो देखो ये हीटिंग इफेक्ट जानते हो क्या बोल रहा है कि मतलब कि अगर किसी भी वायर में से अगर इलेक्ट्रिसिटी पास होती है ना तो उसके अंदर हीट प्रोड्यूस होता है, यही है हीटिंग इफेक्ट। मतलब कि मान लो अगर आपके पास एक वायर है, तांबे की वायर है जो आपके घर में इलेक्ट्रिसिटी में लगी होती है, और अगर उसमें से करंट पास होता है, अगर उसमें से करंट पास होता है ना तो इसमें हीट प्रोड्यूस होगा। क्या प्रोड्यूस होगा? इसमें हीट का प्रोडक्शन होता है।
बस यही चीज गाइस इसमें बोल रहा है, मतलब हीट का प्रोडक्शन होता है अगर आप किसी भी वायर में से करंट को पास करते हो तो, तो हीट उसमें से प्रोड्यूस होगा चाहे जो भी हो जाए, ठीक है। अभी समझ में आ गया। मतलब कि आपने देखा भी होगा कि जब आपके घर में तारें लगी होती हैं वायर, तो उसमें से जब करंट पास होता है ना तो उसमें हीट प्रोड्यूस होता है। तो this is the heating effect of electric current. आपको इसका एक जीता जागता एग्जाम्पल दिखाता हूं मैं। आपने कभी हीटर देखा है? हीटर, हीटर, हीटर देखो ना, हीटर में से हम लोग क्या करते हैं, पानी वगैरह गर्म करते हैं। तो जब गाइस उसमें हम देखो इलेक्ट्रिसिटी में लगाते हैं तो उसकी जो स्प्रिंग होती है वो गर्म हो जाती है। देखो मैं आपको दिखाता हूँ ऐसे कुछ, आपने इसको देखा भी होगा आई होप, ठीक है, अच्छे तरीके से, ठीक है। देखो यहाँ पे कैसे देखो गर्म हो गया, यहाँ पे आप देख सकते हो इस तरीके से, देखो यहाँ पे कैसे गर्म हो गया। तो ये क्या होता है, ये कोई यही है हीटर। जैसे आप यहाँ से बटन को मारोगे ना तो कॉइल जो रहेगी इसके अंदर की, वो यहाँ पे कॉइल लगी होती है, ये एकदम गर्म हो जाती है। तो ऐसा कैसे होता है, ठीक है, जैसे ही आप करंट को कनेक्ट करोगे तो ये पूरी हीट प्रोड्यूस होता है। तो यही है heating effect of electric current, यानी कि करंट का हीटिंग इफेक्ट। यानी कि जब किसी भी, मतलब कहने का मतलब यही है कि जब किसी भी आपके पास मान लो ये वायर है, तो वायर में से जब आप करंट को पास करोगे ना, करंट पास करोगे, आई को आप पास करोगे, करंट को यहां से निकालोगे, तो ये वायर गर्म हो जाएगी क्योंकि इसमें हीट प्रोड्यूस होने लगेगा। सिंपल बात, एकदम सिंपल सी बात है, समझ गया। और इसी का हमने लाइव एग्जांपल प्रैक्टिकली देख लिया कि जो हमारा हीटर होता है ये जीता जागता एग्जाम्पल है हीटिंग इफेक्ट का। तो कभी भी अगर करंट पास करते हो किसी भी वायर में से कहीं से भी, तो उसमें हीट प्रोड्यूस होता है। इसका एक और जीता जागता एग्जाम्पल दिखाता हूं, हमारा कॉइल, मतलब अपना बल्ब। ये बल्ब तो आप देख ही रहोगे ना गाइस, ये जो बल्ब होती है इसके अंदर देखो एक कॉइल लगी हुई है, आप इसको देख सकते हो। ये जो कॉइल होती है ना, ये जानते हो किसकी, कौन से मेटल की बनती है? टंगस्टन की बनती है। किससे बनती है? टंगस्टन की। किसकी बनती है? टंगस्टन। टंगस्टन जानते हो क्या होता है? टंगस्टन एक ऐसा एलिमेंट है, ऐसा एक मतलब मेटल कह सकते हो आप इसे, कि जिसमें से जब करंट पास होता है तो गाइस इसके पास 3400 डिग्री सेल्सियस का हीट प्रोड्यूस होती है इसके पास। जब कोई करंट पास होता है तो बल्ब के उस तार में से 3400 डिग्री सेल्सियस का करंट प्रोड्यूस होता है, तभी भी वो वायर पिघलती नहीं है, यानी उसका मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है। क्या होता है उसका? मेल्टिंग पॉइंट बहुत हाई होता है, ठीक है। तो गाइस सोच लो जरा, मेल्टिंग पॉइंट इसका इतना हाई है कि 3400 डिग्री, 100 डिग्री में पानी उबलने लगता है, आप जानते हो बॉइलिंग होने लगता है वाटर का 100 डिग्री में, यहाँ 3400 डिग्री सेल्सियस, इतना ज्यादा अगर आप टेम्परेचर बढ़ाते हो तो भी कुछ नहीं होता है टंगस्टन की वायर को। और इसीलिए गाइस जब उसमें हीट प्रोड्यूस होती है, एकदम गर्म हो जाता है, तो उसमें फिर ज्यादा लाइट निकलती है, और जिससे हमारे घर में उजाला हो जाता है, लाइटिंग हो जाती है, हम हम मस्त प्रकाश में रहते हैं, लाइट में रहते हैं हम, समझ गया। तो ये बातें गाइस आपको जान के रखनी है। तो ये भी एक heating effect of electric current, यानी कि इलेक्ट्रिक करंट के वजह से हीट का प्रोड्यूस करना।
यही है heating effect of electric current, heating effect of electric current, electric current का हीट वाला इफेक्ट। यही चीज आपको जाननी थी और कुछ नहीं था, समझ गया। चलो गाइज आज के वीडियो का लास्ट कॉन्सेप्ट सीख लेते हैं, उसके बाद हमारा आज का कॉन्सेप्ट क्लियर। फिर अगली वीडियो में हम बहुत आगे की चीजें पढ़ेंगे, सोलेनॉइड और मैग्नेटिक इफेक्ट पढ़ेंगे, बहुत अच्छे तरीके से सिखाऊंगा। बस इस वीडियो को जितने बार हो सके पहले देख लेना, क्योंकि मैं कॉन्सेप्ट सिखा रहा हूँ, रट्टा नहीं मरवा रहा हूँ आपको लाइन टू लाइन लिख लिख के, ऐसा नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। तो लाइन टू लाइन अभी हम पढ़ते हैं। तो फ्यूज वायर के बारे में जान लो एग्जैक्टली भाई, फ्यूज वायर क्या होती है। आपने इसका नाम सुना भी होगा, आपने एक का नाम सुना होगा एमसीबी, ठीक है, आपने ऐसा सुना भी होगा एमसीबी का नाम आपने, आई होप कि गाइस आपने सुना ही होगा, ठीक है, जिसको हम लोग कहते हैं मिनिएचर सर्किट ब्रेकर। क्या कहते हैं जिसको हम लोग एमसीबी को? मिनिएचर, आपने ऐसा नाम भी सुना होगा, ठीक है। तो मिनिएचर, इसका काम क्या है अभी आपको बताऊंगा। सर्किट, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर, आपने इसका ऐसा नाम सुना होगा, मिनिएचर सर्किट ब्रेकर एमसीबी, ऐसा आपने इसका नाम सुना होगा, ठीक है। देखो अब मैं आपको बताता हूं फ्यूज वायर के बारे में, ये होता क्या है। गाइस हमारे घर में जो वायर लगी होती है ना, वो थ्री टाइप की होती है। कितने टाइप की होती है? थ्री टाइप की, ठीक है। एक होती है, ध्यान देना अच्छे से, एक होती है लाइव वायर, एक होती है न्यूट्रल वायर, ठीक है, एक होती है न्यूट्रल वायर, और एक होती है अर्थ की वायर। अर्थ की वायर से फिलहाल हमको कोई मतलब नहीं है। लाइव वो होती है जिसमें से करंट पास होता है, न्यूट्रल मतलब जिसमें से कुछ पास नहीं होता है। तो गाइस जब मान लो हमारे घर में, अब ध्यान देना अच्छे से, हमारे घर में शॉर्ट सर्किट हो जाता है, गर्मी के मौसम में शॉर्ट सर्किट होता है। ऐसा क्यों होता है पहले हम ये जानते हैं, फिर फ्यूज वायर का इस्तेमाल क्या है हमको अपने आप समझ में आ जाएगा। तो गाइस जब हमारे लाइव वायर में से करंट पास होता है और उसी के बगल में हमारा न्यूट्रल वायर भी रहती है, तो लाइव वायर की वजह से हमारे न्यूट्रल वायर में भी करंट पास होता है, ये हमको मालूम है, ऐसा हमेशा हुआ करता है। तो गाइस गर्मी के मौसम में वैसे भी बहुत गर्मी होती है और लाइव वायर में से जब बहुत ज्यादा करंट पास होता है, एकदम एक्सट्रीम अमाउंट ऑफ करंट, और हमारे घर के डिवाइसेस भी बहुत ज्यादा करंट को कंज्यूम करते हैं, फैन चलता है, एसी चलती है बहुत सारी, तो करंट ज्यादा पास होता है। तो गाइस जब करंट ज्यादा पास होता है ना, तो ये वायर बहुत गर्म हो जाती है, और वायर गर्म हो जाती है और उसी बीच में इन दोनों का कनेक्शन भी रहता है, लाइव वायर का और न्यूट्रल वायर का। अगर किसी न किसी खुदा ना खास्ता ये दोनों टच हो गई एक दूसरे में, और गर्म तो है ही है, अगर टच हो गई तो और ज्यादा एक्सट्रीम करंट, भाई इसका भी करंट इसका भी करंट, दोनों का एक दूसरे से मिक्स हो जाएगा तो कितना करंट प्रोड्यूस होगा, बहुत ज्यादा प्रोड्यूस होगा ना। तो जब बहुत ज्यादा करंट प्रोड्यूस होगा तो दोनों मिक्स हो जाएंगी और इन दोनों वायर पिघल जाती हैं। जब पिघल जाती है तो फिर क्या होता है, जब यहाँ पे सारी वायर पिघल जाती हैं तो सारी वायर पिघलने के बाद ना गाइस होता क्या है कि पूरा शॉर्ट सर्किट हो जाता है, सारे डिवाइस खत्म हो जाते हैं, पिघल जाएंगी तो पूरी वायर इधर उधर सब गड़बड़ हो जाएगी। तो ये दोनों वायर अगर कनेक्टन कनेक्शन इनमें हो गया तो यहाँ पे सब क्या होता है, पिघल जाता है। ये बातें आपको समझ के रखनी है, पिघल जाती हैं, और जब ये मेल्ट हो जाएंगी तो पूरा शॉर्ट सर्किट हो जाता है। तो ये मेल्ट, अगर ये कनेक्ट ना हो तो कभी मेल्ट नहीं होगा, एक्सट्रीम करंट प्रोड्यूस नहीं होगा। तो ये मेल्ट ना हो इसके लिए गाइस हम फ्यूज वायर का इस्तेमाल करते हैं। तो मान लो ये लाइव वायर है और ये न्यूट्रल वायर है, तो इनके बीच में हम एक फ्यूज वायर का इस्तेमाल करते हैं। तो जब गाइस ये भी बहुत ज्यादा गर्म होगा, ये भी बहुत ज्यादा गर्म होगा, तो उससे पहले ही फ्यूज वायर बहुत ज्यादा गर्म हो जाएगी और फ्यूज वायर का मेल्टिंग पॉइंट बहुत कम होता है। मतलब अगर मान लो ये वायर 4000 डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर में मान लो पिघलेंगी, सपोज दैट यार, तो ये 3000 में ही पिघल जाएगी, समझ गया। तो मतलब जैसे ही 3000 डिग्री सेल्सियस आएगा तो फ्यूज वायर पहले ही पिघल जाएगी और इन दोनों के बीच का कनेक्शन ब्रेक कर देगा। मतलब ये तार और ये तार दोनों का कनेक्शन खत्म हो जाएगा, दोनों का कनेक्शन ही ब्रेक कर देगा, तो दोनों कभी अटैच नहीं हो पाएंगे और दोनों जब अटैच ही नहीं हो पाएंगे तो कभी शॉर्ट सर्किट नहीं होगा। तो ये फ्यूज वायर का काम होता है। तो fuse wire is used for avoiding the short circuit, avoiding the short circuit, short circuit को अवॉइड करने के लिए फ्यूज वायर का इस्तेमाल किया जाता है, ठीक है। तो ये बातें गाइस आपको जान के रखनी है। तो आज हमने गाइस बहुत सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स के बारे में पढ़ा है, तो प्लीज गाइस आपको सारी चीजों को फोकस रखना अच्छे से, ठीक है। और आपको भी इसी तरीके से सारे कॉन्सेप्ट को बार बार रिवाइज करके पढ़ना है। Thank you so much for watching this video guys, बहुत ही हेल्प होगी अगर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करते हो, लाइक करते हो और कमेंट बॉक्स में आप बताओ कि आपको कैसी वीडियो चाहिए, मैं आपके लिए जरूर हेल्प करूंगा, वैसी वीडियो आपके लिए बनाऊंगा, ठीक है। आपको हमारे YouTube channel New Indian era में सारे तरीकों की वीडियो मिल रही है। तो आज जो भी गाइस हमने पढ़ा उसको 4 से 5 बार पढ़ लो, आपको ऐसे आपके ट्यूशन में भी नहीं पढ़ाया होगा, ना ही आपके स्कूल में पढ़ाया होगा, आप खुद जान सकते हो इतना डीप में, फ्री ऑफ कॉस्ट आपको पढ़ा रहा हूँ। बस आपको सभी लोगों को ये वीडियो को शेयर करना है जिससे कि सबका फायदा हो। Thank you so much for watching my this video, ठीक है, थैंक्स अ लॉट।